हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आप देख रहे हैं मेरे बाल आपको कितने शाइनी लग रहे होंगे, लंबे हैं, काले हैं। आप भी चाहते हैं आपके बाल भी ऐसे लंबे, काले, घने, मजबूत बने, तो इस वीडियो में मैं आपके साथ एक रामबाण रेमेडी शेयर कर रही हूँ जो आपके बालों को काला, घना और मजबूत बनाएगी। दोस्तों, इस वीडियो में हम तैयार करेंगे हेयर मास्क जो आपके बेजान बालों में जान डाल देगा। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और एक आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और जो साइड में बेल आइकन है वो भी कर दीजिए प्रेस, ताकि जो भी हम वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और हाँ, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करना। और वीडियो के एंड में आपको बताया जाएगा कि आपको अपनी डाइट में क्या शामिल करना है जिससे आपके बाल लंबे, काले, घने और मजबूत बने। और ये भी बताया जाएगा कि इस रेमेडी को अपने बालों में लगाने में क्या सावधानी आपको बरतनी है। तो सबसे पहले हम तीन बड़े चम्मच दही लेंगे। दही घर का जमा हुआ होना चाहिए। को घना और मजबूत बनाता है, काला बनाता है। दही में प्रोटीन पाया जाता है। दही में मौजूद लैक्टिक एसिड आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये आपके स्कैल्प को साफ़ करके जो डेड सेल होती है उसको रिमूव करता है और नए बाल उगाने में बहुत ज़्यादा ये हेल्प करता है। दूसरा इंग्रेडिएंट हमने लेना है काली मिर्च। काली मिर्च के आठ दस दाने लेंगे और इसे बारीक पीस लेंगे। हो सके तो ये बाज़ार से पीसी हुई कैच की ये अच्छी काली मिर्च है, बेस्ट है ये। इसको हम वन फोर्थ चम्मच इसमें हम ऐड कर देंगे। काली मिर्च क्या करती है, अगर आपके बालों पे ए, मतलब असमय बाल सफ़ेद होना स्टार्ट हो गए हैं, कम उम्र में ही आपके बाल सफ़ेद होना स्टार्ट हो गए हैं, तो काली मिर्च अगर आप अपने बालों की जड़ों पर लगाते हैं तो इससे आपका ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होता है और बाल एकदम से मतलब सफ़ेद बाल काले होना स्टार्ट हो जाएंगे। और जो ये गंजापन आ जाता है, काली मिर्च से गंजेपन की समस्या भी दूर होती है। और इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच शहद और तीन चार बूंदें नींबू के रस की, आधा चम्मच के करीब नींबू का रस इसमें हम ऐड कर देंगे। शहद, काली मिर्च, ये तीनों चारों चीज़ों का जो कॉम्बिनेशन है ना, ये आपके बालों को इतना मतलब अच्छा बनाएगा, हेल्दी बनाएगा, बाल आपके बहुत ज़्यादा शाइनी हो जाएंगे। ये टूट रहे झड़ रहे हैं तो ये जो रेमेडी है वो रामबाण रेमेडी है आपके बालों के लिए। आपके बाल इससे काले होना स्टार्ट हो जाएँ। इसे लगाना कैसे है आपने, वो भी आपको हम बता देते हैं। लगाना कैसे है, बालों को पहले अपने दो भागों में डिवाइड कर लेंगे, अच्छे से कॉम कर लेंगे और बालों की जड़ों में इसे लगाएंगे, या ब्रश की सहायता से भी लगा सकते हैं और हाथों की सहायता से भी, फिंगर टिप्स की सहायता से भी आप इसको लगा सकते हैं। पहले कॉम कर लेंगे अच्छी तरह से इसको, तो उसके बाद जड़ों पर अपने हल्के हाथ से मसाज करनी है। पाँच दस मिनट के लिए करीब मसाज कर दीजिए। उसके बाद एक घंटा इसे लगा रहने दीजिए। नहाने से एक घंटा पहले आपने इसको लगाना है, तो ऐसे लगा रहेगा और ये हफ्ते में आपने दो बार इसको लगाना है। और आप इसको जब लगातार इसे तीन महीने तक इसका इस्तेमाल करेंगे तो धीरे-धीरे आपके जो बाल हैं, आप खुद ही नोटिस करेंगे कि जो कम उम्र में ही आपके बाल जो सफ़ेद हो गए थे वो धीरे-धीरे काले होना स्टार्ट हो जाएंगे। बहुत है कि आपको अपनी डाइट में क्या शामिल करना है।
आपको अपनी डाइट में सीजनल फ्रूट, खट्टे फल, इनका सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करना है। पपीता भी खाना है, अमरूद भी खाना है और आंवला तो आपने खाना ज़रूर है। इसके अलावा ये आपके बालों को लंबा करता है और जितने भी कोई भी हेयर प्रॉब्लम है आपको तो आंवला अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कीजिए। किसी भी तरह से आप इसको खा सकते हैं। आंवले का मुरब्बा मिलता है बाज़ार में, आंवले की जो कैंडी होती है वो खा सकते हैं आप। आंवला खाने से बालों की जो रुकी हुई ग्रोथ होती है वो दोबारा स्टार्ट हो जाती है, बाल आपके फिर से लंबे होना स्टार्ट हो जाएंगे। और अक्सर ये प्रश्न पूछा जाता है कि क्या हम ये जो रेमेडी है, जो दही से बनी जितने भी हेयर मास्क होते हैं उनको हम बालों पर रोज़ लगा सकते हैं? तो नहीं, आप इसे सिर्फ हफ्ते में दो बार ही लगा सकते हैं। एक घंटा या तीस मिनट तक इसे आप लगाना काफ़ी होता है और बालों की ग्रोथ के लिए और काले बनाने के लिए, इसलिए इसे तीस मिनट या एक घंटे से ज़्यादा आपको इसे नहीं लगाना है। आशा करते हैं कि आपको इस वीडियो में बताई गई बातें आपको पसंद आई होंगी।